ऑलवेज welcome साथियों, Digital Class Hamesha aapke sath। Video पर कमेंट करने से पहले दोस्तों आप वीडियो डिस्क्रिप्शन एक बार अवश्य चेक कर लें, शायद आपके कुछ सवालों का जवाब मिल जाए। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इस बीम पर लगने वाले बलों का अध्ययन करते हैं, किस प्रकार इस पर रिएक्शंस आएंगी दोस्तों, किस प्रकार फोर्स कार्य करेंगे। चलिए जानते हैं moment, आघूर्ण, जिसे हिंदी में आघूर्ण कहते हैं। The tendency of forces is not only to move a body but also to rotate the body. This rotational tendency of a force is called moment. इस प्रकार दोस्तों आप समझ सकते हैं moment की परिभाषा से। Moment दोस्तों किसी भी बॉडी में घूर्णन पैदा करता है। इस प्रकार आप समझ सकते हैं दोस्तों, जो बल किसी बॉडी को न सिर्फ मूव कराते हैं, उसको रोटेशनल गति भी देते हैं, इसकी कोशिश करते रहते हैं दोस्तों। इस प्रकार के बलों को moment कहते हैं। Moment की परिभाषा आपने देख ली दोस्तों। अब moment देखें, moment is equal to force into perpendicular distance. आघूर्ण बल इसकी लंबवत दूरी के गुणनफल के बराबर होता है। क्लासिफिक-, क्लासिफिकेशंस ऑफ moment में आप दोस्तों moment को तीन प्रकार से अलग-अलग नामों से जाना जा सकता है, तीन पार्टों में डिवाइड किया जा सकता है, turning moment, bending moment, twisting moment. इस प्रकार दोस्तों ए बी एक बीम है जो कि ए बी सपोर्ट पर रखी हुई है दोस्तों, आर ए आर बी इस पर रिएक्शन फोर्स लग रहे हैं दोस्तों, और इस बीम पर एक मीटर, दो मीटर, तीन मीटर, चार मीटर के स्पैन बने हुए हैं दोस्तों, अलग-अलग लेंथ के। इनके बीच में एक मीटर डिस्टेंस पर दोस्तों दो किलो न्यूटन फोर्स लग रहा है। इस प्रकार तीन मीटर डिस्टेंस पर तीन किलो न्यूटन और छः एक सिरे से दोस्तों जो फर्स्ट है ए सिरे से छः मीटर डिस्टेंस पर चार किलो न्यूटन फोर्स कार्य कर रहा है। इस प्रकार आप देख सकते हैं इस डायग्राम से। अब इसमें दोस्तों हम देखेंगे समेशन ऑफ वर्टिकल फोर्सेज, जो कि ट्रांसवर्स फोर्सेज के नाम से भी जाने जाते हैं दोस्तों। इनका अब योग या समेशन देखेंगे जो जीरो के बराबर होता है, क्योंकि ये इक्विलिब्रियम कंडीशन होती है दोस्तों। जब हम स्टडी करते हैं तो उसे जीरो के बराबर मान लेते हैं। सभी वर्टिकल बलों का योग हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों फोर्सों का योग जीरो के बराबर करके उसको स्टडी किया जाता है। इस प्रकार हम वर्टिकल फोर्स की स्टडी कर रहे हैं। Summation of all vertical forces equal to zero. अब आप देख सकते हैं दोस्तों R A B plus R B A, जो कि आप वर्टिकल डायरेक्शन में पॉइंट ए पर रिएक्शन फोर्स जिसे आर ए बी के रूप में प्रदर्शित किया गया है, plus R B A vertical direction में फोर्स की रिएक्शन है दोस्तों बी पॉइंट पर, R V B is equal to. इस पर दोस्तों ये दोनों रिएक्शन ऊपर की तरफ कार्य करेंगी, तो जो ऊपर जो बल लग रहे हैं दोस्तों दो तीन चार किलो न्यूटन वाले, वो नीचे की तरफ कार्य करेंगे, अर्थात दोनों को बराबर कर दिया जाता है क्योंकि रिएक्शन और ये फोर्स बराबर होंगे। इस प्रकार दो प्लस तीन प्लस चार बराबर नाइन किलो न्यूटन। इस प्रकार दोस्तों इन पर रिएक्शन आएगी दोस्तों R A plus R B nine kilo newton के बराबर आएगी इन पॉइंटों पर।
इनको इस प्रकार कैलकुलेट किया जाता है। आगे डिटेल में कैलकुलेट करेंगे, अभी आप शॉर्ट कॉन्सेप्ट में समझ लें। इस प्रकार दोस्तों summation of all horizontal forces is equal to zero. अब दोस्तों आप देख सकते हैं आर ए रिएक्शन फोर्स है, या इसको आप हिंज मान सकते हैं या फिक्स सपोर्ट मान सकते हैं, क्योंकि ये मूवमेंट नहीं करने देगा। लेकिन बी पॉइंट पर जो सपोर्ट लग रहा है दोस्तों रोलर सपोर्ट है, जो कि इसमें ये बीम है, इसमें कंप्रेशन और टेंशन आएगी दोस्तों, ये आगे पीछे मूव कर सकता है। इस प्रकार हॉरिजॉन्टल रिएक्शन इसमें नहीं डेवलप होगा दोस्तों, इसलिए R A H is equal to zero कर दिया है। पॉइंट ए पर हॉरिजॉन्टल रिएक्शन फोर्स जीरो के बराबर होगा, इस प्रकार दोस्तों इसमें प्रदर्शित किया गया है। अब आप देखेंगे दोस्तों नंबर तीन पर summation of all moment point A about point A इसे कहेंगे दोस्तों। ए के सापेक्ष सभी बिंदुओं पर, ए के पॉइंट ए के सापेक्ष लिया गया Moment है दोस्तों, ये सभी मोमेंटों का योग बराबर जीरो का होता है। Summation of all moment about A is equal to zero. We know that clockwise forces is equal to anti clockwise forces, आप इसमें देख सकते हैं दोस्तों। इसका मतलब ये है। इस प्रकार आप अब इनको कैलकुलेट करेंगे। R A B, R A B है दोस्तों, ये Moment हम काउंट करते हैं तो लंबवत दूरी के गुने के बराबर होती है दोस्तों, तो इस पर आर ए बी फोर्स लगेगा गुना जीरो, क्योंकि जीरो डिस्टेंस है। इस प्रकार दो किलो न्यूटन फोर्स लग रहा है दोस्तों एक मीटर डिस्टेंस पर, आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार इसमें कैलकुलेशन को आगे ले जाया गया है। अब इसके बाद प्लस तीन गुना तीन कर दिया दोस्तों, क्योंकि ये ए पॉइंट के अबाउट हम Moment ले रहे हैं तो इसकी डिस्टेंस दो प्लस एक बराबर तीन हो जाएगी। इसी प्रकार प्लस चार और ये डिस्टेंस छः मीटर हो जाएगी दोस्तों। अब ये सभी बल नीचे की तरफ कार्य करते हैं, कर रहे हैं। अब इनको आप दूसरा आर वी वी जो कि रिएक्शन है दोस्तों, ये ऊपर की तरफ कार्य करेगी, इसको बराबर कर दिया, क्योंकि हम जानते हैं जो आपने ऊपर देखा है, we know that clockwise forces is equal to anti clockwise forces, इस प्रकार ले सकते हैं। तो आर वी बी गुना में इसके दस कर दिया इंटू टेन, क्योंकि दोस्तों ये अब टोटल डिस्टेंस हो गई है इसकी टेन मीटर। इस प्रकार Moment कैलकुलेट किया जाता है दोस्तों। इस प्रकार हमें इस पर रिएक्शन प्राप्त होगी आर वी वी बराबर पैंतीस बटे तीस, या आप कह सकते हैं तीन पॉइंट पाँच किलो न्यूटन दोस्तों। इस प्रकार दोस्तों Moment कैलकुलेट करेंगे तो हमें ये वैल्यू प्राप्त होगी। अब इस वैल्यू को put the value in equation one, इसको इक्वेशन वन में डाल देंगे दोस्तों, जो कि आप देख सकते हैं ये R A V plus R V B add कर रखा है दोस्तों। इस इक्वेशन में डाल देंगे तो हमें R A V is equal to nine minus three point five is equal to five point five kilo newton metre आपको Moment प्राप्त होता है दोस्तों।
इस प्रकार दोस्तों आर बी बी में भी आप 3.5 किलो न्यूटन मीटर, क्योंकि दोस्तों moment न्यूटन मीटर में ही होता है, आप लगाकर अपडेट कर दें, हम भी इसको अपडेट कर देंगे। Like share करते रहें दोस्तों, प्यार बनाए रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।